लीनियर प्रोग्रामिंग जो आपका चैप्टर होता है उसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं रैखिक प्रोग्रामन, ठीक है। अब लीनियर प्रोग्रामिंग की जो प्रॉब्लम्स आपको मिलेंगी सॉल्व करने के लिए, सबसे पहले मैं उसमें बता दूं, ये एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन तो ज़रूर आएगा और ये मैक्सिमम मार्क्स पर आता है, सिक्स मार्क्स ये आपको देता है, छः नंबर का एक क्वेश्चन आता है। तो अगर आपने इसको अच्छे से सॉल्व कर लिया तो ये सिक्स मार्क्स आपको बिल्कुल क्लियरली मिल जाएंगे। इसलिए बहुत अच्छे से समझिए लीनियर प्रोग्रामिंग को, इसमें ज़रा से भी आप केयरलेसनेस मत दिखाइएगा, ठीक है। एक चीज़ और मैं आप सबसे ये कहना चाहूँगा कि लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स अगर आपको समझनी है, लीनियर प्रोग्रामिंग को शॉर्टकट में एलपी भी कहा जाता है, लीनियर प्रोग्रामिंग, ठीक है। और लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स अगर आए तो एलपीपी भी बोल देते हैं उनको, ठीक है। हाँ, जो मैं एक चीज़ ये बताना चाहता था आपको लीनियर प्रोग्रामिंग में, वो ये है कि लीनियर प्रोग्रामिंग आपको तभी समझ में आएगा जब आपने क्लास इलेवेंथ का एक चैप्टर पढ़ा होगा, जिसमें था असमिकाओं का चैप्टर, लीनियर इनइक्वालिटीज। आपको याद आ रहा है? क्लास इलेवेंथ में मैथमेटिक्स में एक आपके आपने चैप्टर पढ़ा हुआ है लीनियर इनइक्वालिटीज, रैखिक असमिकाएं। तो अगर आपने रैखिक असमिकाओं का चैप्टर अच्छे से पढ़ा हुआ है, उसकी सारी बातें आपको याद हैं, तो लीनियर प्रोग्रामिंग आपको समझ में आएगा, नहीं तो आपको बहुत प्रॉब्लम होगी फिर। तो अगर आपको नहीं ध्यान है तो एक बार उसको रिवाइज कर लें क्लास इलेवेंथ के उस चैप्टर को, और उसके बाद आप इसको पढ़िए। ओके, रैखिक प्रोग्रामन समस्या में सबसे पहले लीनियर का मतलब रैखिक, हम इसको रैखिक क्यों बोलते हैं हम अभी आपको बताएंगे थोड़ी देर में। प्रोग्रामिंग क्यों कहा जाता है? प्रोग्रामिंग हम इसलिए कहते हैं क्योंकि हम इसमें जो भी एक्शन करते हैं उस एक्शन को हम प्लान करते हैं, उसकी योजना बना के हम उस काम को करते हैं, ठीक है। तो प्रोग्रामिंग का मतलब होता है जो प्लान बनाते हैं, हमारा प्लान्ड एक्शन हुआ करेगा। इसमें आप जो भी काम करेंगे वो एक्शन, वो काम आपकी योजनाबद्ध तरीके से करना पड़ेगा, इसलिए हम इसको प्रोग्रामिंग कहते हैं। तो योजनाबद्ध तरीके से इसमें जो भी काम करेंगे उससे रिलेटेड जो समस्याएं होंगी उनको हम रैखिक प्रोग्रामन समस्या बोला करेंगे। योजनाबद्ध तरीके से कैसे, उसके लिए मैंने एक एग्जाम्पल लिख के रखा हुआ है आपके सामने, हम उसको पढ़ते हैं, समझाते हैं और उससे रिलेटेड कुछ चीज़ों को भी देखते हैं, फिर उससे आगे के क्वेश्चंस का आपको आइडिया मिलना स्टार्ट हो जाएगा। क्वेश्चन ये है, एक फर्नीचर व्यापारी दो वस्तुओं जैसे मेज और कुर्सियों का व्यवसाय करता है।
फर्नीचर का कोई एक व्यापारी है, वो अपनी दुकान में फर्नीचर बेचता है और वो दो तरह की वस्तुएँ बेचता है ज़्यादा। कौन कौन सी? मेज और कुर्सियाँ, बस। तीसरी कोई वस्तु वो नहीं बेचता, केवल वो मेज और कुर्सियों का व्यापार करता है बस। अब आगे का क्वेश्चन हम पढ़ते हैं। लिखा हुआ है, निवेश के लिए उसके पास रुपए पचास हजार और रखने के लिए केवल साठ वस्तुओं के लिए स्थान है। अगर आप में भी किसी के पास कोई दुकान होती है तो आप इन सब चीजों को देखकर ही व्यवसाय करते हैं, आप इन सब चीजों को देखकर ही फिर बिजनेस किया जाता है। तो जैसे उन्होंने बोला कि निवेश के लिए यानी कि खर्च करने के लिए, खर्च करने के लिए उसके पास ज्यादा से ज्यादा कितने पैसे हैं, यानी कि पचास हजार तक वो खर्चा कर सकता है अपने व्यवसाय में। पचास हजार से ज्यादा रुपए वो व्यवसाय में खर्च नहीं कर सकता क्योंकि उसके पास है नहीं। अच्छा, इसके बाद और उसके पास जो जगह है जहां पर वो अपनी दुकान खोल रहा है, उसके पास जो जगह है वहां पर साठ वस्तुओं से ज्यादा सामान रख भी नहीं सकता। साठ तक रख सकता है और साठ से ज्यादा कुर्सी और मेज मिला करके वो नहीं रख सकता। अगर उसके पास इकसठ कुर्सी और मेज हो जाएंगे तो फिर उसकी दुकान में नहीं आएंगे। तो उसके पास जो स्थान है वो कितनी चीजें रख सकता है उसमें, साठ। उसके पास जो पैसे हैं टोटल वो पचास हजार रुपए हैं, इससे ज्यादा उसके पास बिजनेस में लगाने के लिए पैसे नहीं हैं। आगे लिखा है एक मेज पर रुपए पच्चीस सौ और एक कुर्सी पर रुपए पांच सौ की लागत आती है। तो जब वो मेज और कुर्सी बनवाता है मैन्युफैक्चरर से, जब वो बनवा के लाता है तो उसको एक मेज पर पच्चीस सौ रुपए, दो हजार पांच सौ और एक कुर्सी पर रुपए पांच सौ खर्चा लगता है उसका, इतना उसकी लागत आती है। एक मेज जब बनवाता है तो कितनी लागत आती है, दो हजार पांच सौ रुपए, और एक कुर्सी जब बनवाता है तो पांच सौ रुपए उसके लगते हैं। वह अनुमान लगाता है कि मेज को बेचकर वह रुपए दो सौ पचास और एक कुर्सी को बेचकर वह रुपए पचहत्तर का लाभ कमा सकता है। मतलब अगर उसकी दुकान से एक मेज बिकेगी तो एक मेज में उसको कितने रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा, दो सौ पचास रुपए का। अगर उसकी दुकान से एक कुर्सी बिकती है तो कितने रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा, पचहत्तर रुपए का प्रॉफिट उसको होगा। ये वो अनुमान लगाता है कि अगर हम ये ऐसा काम करेंगे तो मुझे ये वाला प्रॉफिट होगा। मान लीजिए कि वह सभी वस्तुओं को बेच सकता है, मतलब बिजनेस करने का स्किल उसके पास है, उसके पास वो क्वालिटी है, वो गुण है कि वो बिजनेस करेगा तो जितनी वस्तुएं अपनी दुकान में रखेगा बेच सकता है वो सारी वस्तुएं। मतलब ऐसा नहीं होगा कि कोई वस्तु ना बिके, रुक जाए और सालों वो ऐसे रखे रहे, ऐसा नहीं है। उसके पास बेचने का वो स्किल है, उसके पास व्यवसाय करने के लिए इतना बुद्धिमत्ता है कि वो ये काम कर सकता है।
जिनको कि वो खरीदता है, मतलब जितनी चीजें वो बनवाता है, खरीदता है, वो सब बेच भी सकता है, ये मान लिया गया है। तब वह जानना चाहता है कि कितनी मेजों और कुर्सियों को खरीदना चाहिए ताकि उपलब्ध निवेश, उपलब्ध निवेश यानी कि उसके पास जितने भी लगा, लगाने के लिए पैसे हैं उस पर उसका सकल लाभ, उसका जो पूरा लाभ हो वो ज्यादा से ज्यादा हो। कुछ बात समझ में आई? अब वो ये जानना चाहता है इंसान, वो आदमी, कि उसके पास जितनी भी जगह है, जो भी उसके पास उपलब्ध है, दो चीजों के बारे में उसने बाधाएं दी हैं हमको, लिमिटेशंस दी हैं। एक तो उसने जगह की लिमिटेशन दी है हमको कि जगह मेरे पास साठ से ज्यादा नहीं है रखने के लिए। दूसरा पैसे की भी लिमिटेशन है उसके पास कि पचास हजार से ज्यादा वो लागत लगा भी नहीं सकता भाई। ये लिमिटेशंस हैं, ये उसके पास बाधाएं हैं कि इससे ज्यादा वो कुछ नहीं कर सकता। बाधा ही तो होगी, अगर आप कोई काम इससे ज्यादा नहीं कर सकते तो ये आपकी सीमाएं हैं, आपकी लिमिटेशन है, ये आपकी बाधाएं हैं। नहीं तो हर आदमी चाहता है कि वो दस लाख बिजनेस में लगा के एक बड़ा बिजनेस खोले, लेकिन पचास हजार से ज्यादा उसके पास नहीं है, तो ये उसकी बाधाएं हैं। ये उस इंसान के लिए बेचारे के पास क्या है, बाधा, कि पचास हजार से ज्यादा है नहीं उसके पास। उसके पास जगह की भी बाधा है कि वो एक बार में साठ वस्तुओं से ज्यादा रख भी नहीं सकता, तो ये भी उसके पास बाधाएं, अवरोध हैं, सीमाएं हैं। और पैसे की उसके पास सीमाएं कि पचास हजार से ज्यादा वो खर्च भी नहीं कर सकता। ठीक है, ये हो गया। अब जब ये क्वेश्चन हमने पढ़ा और आपने इसको देखा तो अब आपके दिमाग में ये आता है, सबसे पहले दिमाग में आपको कुछ समझ में आया हो या ना आया हो, एक चीज समझ में आई होगी, लाभ और हानि की बात जरूर समझ में आई होगी कि एक मेज पर उसे ढाई सौ रुपए मिलते हैं और एक कुर्सी पर उसे पचहत्तर रुपए मिलते हैं। तो आप सबके दिमाग में ये आया होगा कि मेज पे जब ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है तो मेज ही मेज रख ले, अपनी दुकान में कुर्सी क्यों रखता है वो, मेज ही मेज रखे और ढाई ढाई सौ रुपए हर मेज के बिकने पर कमाएगा। लेकिन आप देखो अगर वो मेज ही मेज रख लेगा, एक मेज पर कितने रुपए कमाता है, ढाई सौ रुपए। अगर वो मेज ही मेज रखेगा तो कितनी मेज रख सकता है, साठ। साठ की जगह है उसके पास। और एक मेज में लागत कितने की आती है, पच्चीस सौ रुपए की। तो अगर पच्चीस सौ रुपए की लागत लगा के साठ मेजें ही मेजें वो खरीद के लाएगा, पच्चीस सौ रुपए की लागत लगी और साठ मेजें खरीद के लाया वो, तो आप देखो कितने रुपए उसके लगेंगे। ये पच्चीस छह का डेढ़ सौ, एक लाख पचास हजार का खर्चा आ जाएगा, जबकि उसके पास पचास हजार रुपए से ज्यादा नहीं है। तो अब आपको यहां से क्या पता चला, यहां से ये पता चला कि वो सारी की सारी मेजें खरीद के ले आए, ऐसा संभव ही नहीं है उसके लिए बेचारे के पास, क्योंकि उसके पास लगाने के लिए पचास हजार से ज्यादा रुपए नहीं है।
ये कुछ समझ में आ रही है मेरी बात आपको? फिर से जब आपने ये देखा कि एक मेज पर ढाई सौ रुपए की कमाई उसकी होती है, तो आपके मन में तो यही आया ना सबसे पहले कि कुर्सी बेचता ही क्यों है, मेज ही मेज बेचे ना, वो ढाई सौ रुपए कमाता रहेगा हर मेज पे। ठीक है, उसके पास कितनी मेजें रखने की जगह है? साठ। एक मेज में उसकी लगाने की लागत कितनी आती है? पच्चीस सौ। तो जब साठ मेज वो खरीदने जाएगा तो उसको कितने रुपए की मिलेंगी? उसको डेढ़ लाख की मिलेंगी, और डेढ़ लाख तो उसके पास पूंजी नहीं है। तो केवल मेजे मेजे रखेगा ये जरूरी नहीं, ये नहीं हो सकता। अच्छा, अब आप सोचोगे कि कुर्सी पर केवल पांच सौ की लागत आ रही है, यहां पर प्रॉब्लम किससे हो गई? लागत से। लागत से प्रॉब्लम हुई कि नहीं हुई? अगर लागत इतनी बड़ी ना होती तो वो साठ क्या रख लेता, मेजे मेजे रख लेता, बड़ी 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 रकम कमाता रहता। अब आपको ये लगा कि यहां पर लागत से प्रॉब्लम हुई है, तो कुर्सी की लागत छोटी है तो सब कुर्सी ही कुर्सी रख ले। फिर बात समझ में आए, सब कुर्सी रख ले तो एक कुर्सी उसको कितने की पड़ती है? पांच सौ रुपए की। अगर सब कुर्सी कुर्सी रखेगा वो, एक कुर्सी में पांच सौ की लागत आती है और वो साठ कुर्सियां ला सकता है, तो तीस हजार की, पचास हजार तक खर्च कर सकता है। तो तीस हजार खर्च करेगा तो बिजनेस छोटा है उसका। फिर बात समझ में आई? आपके पास अपने बिजनेस में लगाने के लिए कितने पैसे आपने अलग से बचा के रखे हैं? पचास हजार, और उसमें आप तीस हजार ही लगा रहे हो, तो फिर इसका मतलब बिजनेस का हम जो चाहते हैं वो नहीं हो पा रहा है, क्योंकि यहां पर लिखा था आ, ताकि उपलब्ध निवेश राशि, उपलब्ध निवेश राशि हमारे पास कितनी है? पचास हजार। तो हम जितनी भी उपलब्ध निवेश राशि है वो हमारी पूरी बिजनेस में नहीं लग पा रही है, तो ये भी पॉसिबल नहीं है कि हम ऐसा कर लें। समझ आ रहे हैं आपको? इस तरह से हम इन दोनों में से कोई काम नहीं कर सकते। हमको कुर्सियां भी रखनी पर रखनी है, हमको मेजें भी रखनी है, और वो इंसान यही जानना चाहता है कि हम कितनी मेजें रखें, हम कितनी कुर्सियां खरीद के लाएं, ताकि हमारा सब कुछ यूज हो जाए बढ़िया, हमारी जगह भी यूज हो जाए, हमारी निवेश राशि भी यूज हो जाए, और न सिर्फ जगह और निवेश राशि यूज हो बल्कि कमाई भी हमारी अच्छी खासी हो, हमारी जो हमारी जो प्रॉफिट हो, जो बेनिफिट होगा हमारा, वो भी बढ़िया हो, ज्यादा से ज्यादा हो। यही तो हर बिजनेस में हम लोग चाहते हैं। समझ आ रहे हैं आपको? तो ये हमारे क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चंस का टाइप कुछ समझ आया आपको? तो ये चीजें क्या होंगी, हमारे क्वेश्चन होंगे।
अब ऐसे क्वेश्चन होंगे तो जो आपकी पहली एक्सरसाइज होगी 12.1 जो आपकी एक्सरसाइज होगी उसमें तो हालांकि इस तरीके की वर्ड्स प्रॉब्लम नहीं आएंगी, लेकिन कैलकुलेट करने का तरीका सबका एक जैसा ही होगा। ठीक है, तो अब हम आपको कुछ इसमें करके दिखाते हैं। क्वेश्चन तो सबको समझ आ गया कि ना तो हम मेजें ही मेजें खरीद के ला सकते हैं, ना हम कुर्सियां ही कुर्सियां रख सकते हैं। हम चाहते क्या हैं आखिरकार? हम चाहते हैं कि हमारी जितनी भी उपलब्ध निवेश वाली चीज है, जितने भी हमारे रिसोर्सेज हैं, हम पूरे रिसोर्सेज को इस्तेमाल करना चाहते हैं। हमारी जितनी रकम है पूरी रकम को भी यूज करना चाहते हैं, जितनी जगह है पूरी जगह भी यूज हो जाए, उसके साथ हमारा बेनिफिट भी ज्यादा से ज्यादा आए, हम तो ये चाहते हैं। समझ आया आपको? इन सबको चाहते हुए उस आदमी को ये जानना है कि वो कितनी मेजें खरीद के लाए और कितनी कुर्सियां खरीद के लाए, ताकि उसका जितना भी उसके पास अवेलेबल जो भी चीजें हैं और उसमें से कमाई उसकी ज्यादा से ज्यादा हो। तो अब इसको सॉल्व कैसे करना है, हम एक चीज तो देख लिए कि दोनों में से कोई एक ही एक चीज भर लो दुकान में, आपका काम नहीं बनेगा। अगर प्रॉफिट आपको कमाना है और सब यूटिलाइजेशन करने हैं तो आपको दोनों चीजें कुछ ना कुछ खरीद के लाना पड़ेगा। उसके लिए हमने क्या करते हैं, हम ये मान लेते हैं कि माना उस आदमी को एक्स मेजें और वाई कुर्सियां खरीदनी चाहिए, तो हम ये चीज मानते हैं, माना उस व्यापारी को, माना उस व्यापारी को एक्स मेजें व वाई कुर्सियां खरीदनी चाहिए। उस व्यापारी को एक्स मेजें और वाई कुर्सियां खरीदनी चाहिए। अब देखिए हमारा मेन पर्पस क्या है। हमारा मेन पर्पस है कि हम, हमारे पास जो भी चीज है उसको हम कंप्लीटली यूज कर लें, उसको हम पूरी तरीके से क्या कर लें, प्रयोग कर लें। तो हम इसको लिख सकते हैं complete utilization of, complete utilization of, पूरी तरीके से यूज कर लें आपके पास जो अवेलेबल चीजें हैं, ऑल रिसोर्सेज।
To complete utilization of all resources for maximum profit and minimum, maximum profit हो और मिनिमम क्या चीज हो हमारा, निवेश हो, मिनिमम इनपुट हो हमारा। ठीक है, आप थोड़ा ध्यान से इसको समझिए। कंप्लीट यानी कि पूरी तरह से, यूटिलाइजेशन यानी कि प्रयोग करना, पूरी तरीके से हम प्रयोग करें किन चीजों का, ऑफ ऑल रिसोर्सेज। हमारे पास जितने भी रिसोर्सेज हैं, चाहे वो जगह की बात हो, चाहे वो पैसे के बारे में बात हो, जित जो भी चीजें हैं हम उनका पूरी तरीके से यूज करें। किस काम के लिए, फॉर मैक्सिमम प्रॉफिट, ताकि हमको लाभ ज्यादा से ज्यादा हो एंड मिनिमम इनपुट लगे हमारा, हमारा जो निवेश हो, हमारा जो इनपुट हो, जो हम बिजनेस में लगाएँ वो हमारा कम से कम लगे। ठीक है, इस काम को हम करना चाहते हैं इन सवालों के माध्यम से। ये हमारा मेन मकसद हुआ करेगा इन क्वेश्चंस में। और इस प्रक्रिया को, जो ये प्रक्रिया होती है, इस प्रक्रिया को हम बोलते हैं ऑप्टिमाइजेशन। इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, ऑप्टिमाइजेशन इसको बोला जाता है। इसीलिए जो लीनियर प्रोग्रामिंग हमारी होती है उसको हम, जैसे लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स होती हैं, रैखिक प्रोग्रामन समस्याएँ, उनके जो सवाल होते हैं उनको हम रैखिक प्रोग्रामन समस्याएँ भी कहते हैं, और हम इनको ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम भी बोलते हैं। ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम्स, ये भी इनका एक नाम है। जो आपकी लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स होंगी उनका एक ये भी नाम होगा ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम्स। ठीक है, अब ये काम हमको करना है तो ये काम हम कैसे करेंगे, ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट हो, लागत भी हमारी लिमिट में रहे और हमारे सारे रिसोर्सेज भी यूज हो जाएँ। इस पूरे प्रोसेस को करने को बोलते क्या है, ऑप्टिमाइजेशन। ऑप्टिमाइजेशन में इनसे रिलेटेड जो हमारे सवाल आएँगे, जो क्वेश्चन मिलेंगे, उनको हम बोलेंगे ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम्स। तो रैखिक प्रोग्रामन समस्याएँ भी कहते हैं और ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम्स भी इनको बोलते हैं हम। और ये जो हम इसके, इसको अब जैसे हमने स्टार्ट किया कि हम ये काम कैसे करेंगे, तो सबसे शुरू में हमने क्या लिया कि माना उस व्यापारी को एक्स मेजें व वाई कुर्सियाँ खरीदनी चाहिए, ये हमने माना। अगर हमने ये माना तो इनको हम क्या बोलेंगे, इनको हम बोला करेंगे ऑप्टिमल्स।
ये जो हम मानते हैं इन दोनों को हम बोलते हैं ऑप्टिमल। इनका नाम हमने रखा कि यहीं से हम इसकी स्टार्टिंग करते हैं। इन्हीं के बारे में हमको पता लगाना है कि कितनी मेजें खरीदें और कितनी कुर्सियां खरीदें। अगर इनका पता हमको लग जाए तो क्या होने लगेगा, अगर कोई आदमी कह दे कि इतनी मेज और इतनी कुर्सी खरीदोगे तो आपके सारे रिसोर्सेज भी यूज हो जाएंगे और आपका बेनिफिट ज्यादा से ज्यादा होगा, तो अब आपको बात समझ में आ जाएगी। फिर उतनी मेजें और उतनी कुर्सी खरीद के ले आओगे और बेचोगे तो आपकी जगह का भी यूज होगा, आपके पैसे भी यूज हो जाएंगे बढ़िया, और आपको फायदा भी बढ़िया मिलने लगेगा। तो हमारा मेन मकसद तो इन एक्स और वाई को ही पता लगाना है ना, इसीलिए इनका हमने नाम रख दिया ऑप्टिमल्स। ठीक है, अच्छा अब और आगे चलते हैं, फिर इन ऑप्टिमल्स से हम करते क्या हैं। उसके बाद जब हम ये मान लेते हैं, उसके बाद हम इनमें कुछ मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन इनका करते हैं, गणितीय प्रारूप तैयार करते हैं इनका, हम गणितीय प्रारूप इसका तैयार करते हैं, मैथमेटिकल फॉर्म्यूलेशन करते हैं। मैथमेटिकल फॉर्म्यूलेशन कैसे करते हैं थोड़ा ध्यान से देखिएगा। जैसे मैंने यहां मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन ऐसे करना स्टार्ट किया कि निवेश के लिए उसके पास कितने पैसे हैं, पचास हजार, पचास हजार तक वो निवेश कर सकता है, इससे ज्यादा तो नहीं कर सकता। अब सोचो अगर उसने एक्स मेजें खरीदी हैं, एक मेज खरीदने का कितना पैसा लगता है, पच्चीस सौ रुपए, तो एक्स मेज खरीदने का कितना पैसा लगेगा, पच्चीस सौ एक्स रुपए। ये तो मेजों में लगेगा। उसने वाई कुर्सियां खरीदी हैं, एक कुर्सी खरीदने में कितने रुपए लगते हैं, पांच सौ, तो वाई कुर्सियां खरीदने में पांच सौ वाई, और दोनों अगर वो मिला देगा, इतने रुपए की मेजें खरीद लाया, इतने रुपए की कुर्सियां खरीद लाया, तो ये कितना होना चाहिए इसका, पचास हजार से ज्यादा नहीं होना चाहिए। इसका मतलब पचास हजार, ज्यादा से ज्यादा पचास हजार हो सकता है, पचास हजार से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब देखो हमने ये निशान क्यों लगाया इसमें, क्योंकि इसका मतलब है कि जो वो लागत लगाएगा वो ज्यादा से ज्यादा कितनी लगा सकता है, पचास हजार या पचास हजार से कम, पचास हजार से ज्यादा नहीं लगा सकता। अगर वो पचास हजार ऐसा हम लिख देते तो इसका मतलब होता कि उसका टोटल निवेश पचास हजार या उससे भी ज्यादा है। देखो ग्रेटर देन लगा दिया हमने, तो पचास हजार या उससे भी ज्यादा है, लेकिन ये तो गलत हो जाएगा, इसलिए हम ऐसा लगाएंगे लेस देन और इक्वल टू फिफ्टी थाउजेंड।
ये तो हमने यहाँ से बना लिया। अच्छा, अब उसके पास रखने के लिए केवल साठ वस्तुओं के लिए जगह है। अब आप देखो मेजें कितनी लाया है एक्स, कुर्सियाँ कितनी लाया है वाई। ये जब सबको रखेगा तो टोटल मिला के वस्तुएँ कितनी होनी चाहिए? साठ से ज्यादा हो सकती हैं क्या? साठ या साठ से कम, ज्यादा से ज्यादा साठ। इसलिए एक्स मेज लाया है, वाई कुर्सियाँ लाया है खरीद करके, इन दोनों की संख्या मिला करके साठ या साठ से कम ही रहनी चाहिए, इनसे ज्यादा तो नहीं होना चाहिए इसको। तो एक्स और वाई दोनों का नंबर मिला करके सिक्सटी या उससे कम ही रहना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये हमने मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन कर लिया। देखो और भी मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन हम करते हैं, जैसे आगे लिखा है एक मेज को बेचकर ढाई सौ रुपए और एक कुर्सी को बेचकर पचहत्तर रुपए कमाता है वो। बात समझ में आई? तो एक मेज को बेचेगा तो ढाई सौ रुपए, एक कुर्सी को बेचेगा तो पचहत्तर रुपए लाभ मिलेगा। तो उसको लाभ कितने का मिलेगा ये हम यहाँ पर थोड़ा सा आपको दिखाना चाहते हैं। लाभ का अगर फॉर्मुलेशन करेंगे, लाभ के लिए हम गणितीय प्रारूप उसका तैयार करेंगे तो क्या होगा? एक मेज पर ढाई सौ रुपए का लाभ और एक कुर्सी पर पचहत्तर रुपए का लाभ। एक मेजें कितनी बेच रहा है वो? एक्स, और कुर्सियाँ कितनी बेच रहा है? वाई। खरीद रहा है कि बेच रहा है? ये तो खरीद रहा है। तो क्वेश्चन में लिखा है कि वो जितनी चीजें खरीदता है वो बेच भी देता है, तो जितनी लाएगा उतना बेचेगा भी। तो एक मेज जब बेचेगा तो ढाई सौ रुपए मिलेंगे उसको, तो कितनी मेजें बेच रहा है वो? एक्स, तो कितने रुपए मिलेंगे? दो सौ पचास एक्स। एक कुर्सी बेचने पर पचहत्तर रुपए मिलते हैं, वाई कुर्सी बेचने पर पचहत्तर वाई रुपए मिलेंगे, तो पूरा लाभ उसका कितने का होगा? इतने का। और इसी लाभ को हमको कैसा चाहिए? लाभ मैक्सिमम चाहिए कि मिनिमम चाहिए? लाभ हमको मैक्सिमम चाहिए। और आप देखो यही तो हमारा मेन मकसद है, for maximum profit and minimum input. Profit हमारा मैक्सिमम हो और लागत हमारी मिनिमम हो, यही हमारा मेन मुद्दा है, यही हमारा मेन मकसद है, यही टारगेट है, यही उद्देश्य है हमारा। बात समझ में आ रही है? तो ये क्या है? लाभ हमारा क्या है? उद्देश्य है। इसलिए जिस चीज को हमको मैक्सिमम या मिनिमम करना हुआ करेगा उसको हम क्या बोला करेंगे? उद्देश्य। और उसको हम हमेशा जेड से लिखा करेंगे और अंग्रेजी में इसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट।
कुछ बात समझ में आई? हमारा यही मेन मकसद है, हमारा यही उद्देश्य है कि हमारा लाभ कैसा होना चाहिए, मैक्सिमम होना चाहिए। इसलिए इन क्वेश्चंस में जिसको भी आपको मैक्सिमम करना हो, मिनिमम करना हो, उस चीज का नाम, उस चीज को प्रदर्शित किससे करा करेंगे? जेड से। उसका नाम क्या रखेंगे? उद्देश्य। अंग्रेजी में क्या बोलेंगे? ऑब्जेक्ट। कुछ बात समझ में आई? किसको उद्देश्य बोला करेंगे बताइए? प्रॉफिट को। ऐसा नहीं है, मैं आपको बार बार बोल रहा हूं, जिस भी चीज को मैक्सिमम दिखाना है या मिनिमम दिखाना है उसको, वो आपका उद्देश्य होगा। जरूरी नहीं है आज लाभ की बात हो रही तो मैक्सिमम चाहते हैं, किसी दिन लागत की बात आएगी तब भी क्या मैक्सिमम चाहोगे आप? लागत तो हम हर चीज में चाहते हैं कैसी हो हमारी, कम से कम हो। तो लागत को आप कैसा चाहोगे कि वो कम से कम रहे। कुछ बात समझ आई आपको? अगर यहां से आपको दिल्ली तक जाना है तो आप यही सोचोगे कि किस रास्ते से जाया जाए ताकि लागत कम हो। कोई बिजनेस करोगे तो आप हमेशा यही सोचोगे कि हमारा प्रॉफिट ज्यादा से ज्यादा हो। तो प्रॉफिट में कोई कम से कम नहीं सोचता और लागत में कोई ज्यादा से ज्यादा नहीं सोचता, याद रखिएगा। तो जिस आप उद्देश्य किसको कहा करेंगे, ऑब्जेक्ट किसको बोलेंगे? जिसको आपको मैक्सिमाइज करना होगा या मिनिमाइज करना होगा उसे आप बोला करेंगे उद्देश्य। इसको हिंदी में उद्देश्य ही बोलते हैं शायद, हाँ, उद्देश्य फलन कह देते हैं, ऑब्जेक्टिव फंक्शन, उद्देश्य फलन, ऑब्जेक्टिव फंक्शन। क्या ये बात आपको समझ में आ गई? अच्छा, ये हमने क्या बनाया हुआ है? ये जो हमने बनाया है बेटा, ये हमारी लिमिटेशन है, हमारी सीमाएं हैं, ये हमारे अवरोध हैं। अवरोध कैसे हैं? ये अवरोध ही है कि हम पचास हजार से ज्यादा नहीं खर्च कर सकते। ये अवरोध ही है कि हमारे पास साठ चीजों से ज्यादा रखने की जगह ही नहीं है, तो अवरोध ही तो है। इसलिए इनका नाम हम रखते हैं अवरोध। इनका नाम हम क्या रखते हैं? अवरोध। इसको व्यवरोध भी कह सकते हैं आप। अंग्रेजी में इसको बोला जाता है कंस्ट्रेंट्स। कंस्ट्रेंट्स इसको इंग्लिश में बोलते हैं व्यवरोध जिसको कहा जाता है, ठीक है। तो ये हम कंस्ट्रेंट्स तैयार कर लेते हैं इसके।
कॉन्स्ट्रेंट्स, ओके, तो ये व्यवरोध हैं। एक चीज मैं और बताना चाहूंगा, इन क्वेश्चंस में दो व्यवरोध ऐसे हुआ करेंगे जो कभी क्वेश्चन नहीं देगा, लेकिन आपको बनाने हैं। कौन से दो व्यवरोध होंगे? वो व्यवरोध ऐसे होंगे कि आपके x और y की वैल्यू कभी भी नेगेटिव नहीं आनी चाहिए। X should be greater than or equal to 0 and y also should be greater than or equal to 0. X और y के मान कभी भी नेगेटिव नहीं होने चाहिए। और ये अब आपको समझ में भी आता है कि अगर आप x मेज खरीद के लाओगे तो क्या माइनस में खरीद के लाओगे? कभी लाओगे, अगर एक भी खरीदोगे तो वो भी कैसी होगी? प्लस में ही होगी। नहीं भी खरीदोगे तो उसकी वैल्यू कितनी होगी? जीरो, लेकिन नेगेटिव तो नहीं होगी। कभी तो ऐसा नहीं होगा कि आज वो बिजनेसमैन जो था उसने माइनस दस मेजें खरीदी, दस मेज माइनस में खरीदी हुई है, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो ये दो कॉन्स्ट्रेंट्स ऐसे हुआ करेंगे जो आपको कभी भी कोई क्वेश्चन नहीं देगा, कभी भी कोई भी क्वेश्चन ये कॉन्स्ट्रेंट्स, ये व्यवरोध, ये अवरोध आपको नहीं देगा, लेकिन हर क्वेश्चन में ये अवरोध बना ही लेने हैं आपको। बात समझ में आई? तो इनको हम क्या बोला करेंगे? अवरोध या व्यवरोध, अंग्रेजी में कॉन्स्ट्रेंट्स। जिस चीज को हमको अधिकतम या न्यूनतम, अधिकतमीकरण या न्यूनतमीकरण करना हुआ करेगा, उसको हम प्रदर्शित किस चीज से करेंगे? Z से। वही हमारा मेन उद्देश्य है, इसलिए इसको क्या बोला करेंगे हम? उद्देश्य फलन बोला करेंगे। बात समझ आ रही है आपको? अच्छा, अब उद्देश्य फलन जब हम इसको बोलेंगे तो इतनी चीजें, जब इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो हम इतनी चीजें तैयार करके रख, तैयार करेंगे पहले। लेकिन जो आपकी 12.1 एक्सरसाइज है उसमें ऐसे क्वेश्चन अभी नहीं होंगे, उसमें आपको अवरोध और उद्देश्य फलन ये सब आपको ऑलरेडी बना बनाया मिलेगा। आप, आप चाहें तो बुक को ओपन करके देख सकते हैं। आप देखें पहली एक्सरसाइज जो 12.1 है उसमें अवरोध भी आपको बना बनाया दिया गया है और कॉन्स्ट्रेंट्स भी आपको बने बनाए दिए गए हैं, तो उसमें आपको किसी में बनाना नहीं पड़ेगा। उस पूरी एक्सरसाइज में 10 क्वेश्चंस हैं और उसमें ये बनाने नहीं है आपको, सॉल्यूशन केवल करना है। ठीक, अच्छा, अब सॉल्यूशन कैसे करना है, इतना तो हमने तैयार कर लिया, अब हमको ये पता लगाना है कि हम इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे आखिरकार। सॉल्यूशन तो उसको आप देखिए, आप चाहें तो इसको नोट कर लें, हम उसको साफ करने वाले हैं। ठीक है, सॉल्यूशन करने में आपको, जैसा कि मैंने बताया कि क्लास इलेवेंथ में एक चैप्टर आया था लीनियर इनइक्वालिटीज, रैखिक असमिकाओं का चैप्टर, उन्हीं से आपको कैलकुलेट करना है। कैसे उनसे कैलकुलेट करना है आप ध्यान से देखिए। उनसे कैलकुलेट आपको ऐसे करना है, आपको अगर तरीका याद होगा तो ध्यान आ जाएगा कैसे कर रहे हैं। सबसे पहले जो भी हमारे व्यवरोध हैं, सभी व्यवरोधों को हम समीकरण में व्यक्त कर लेंगे। व्यवरोधों को समीकरण में व्यक्त करने पर देखिए बेटा, आप इन सभी व्यवरोधों को समीकरण में व्यक्त करिए, तो इसको समीकरण में रिप्रेजेंट करेंगे, क्या मिलेगा, x plus y is equal to sixty. इसको इक्वेशन में अगर आप रिप्रेजेंट करें, या इसको मैं थोड़ा सा यहीं छोटा करूं तो देखो सबके पास दो दो जीरो हैं, सब में दो दो जीरो से डिवाइड हो जाएगा हंड्रेड से, सब में फाइव से डिवाइड हो जाएगा, तो कुल मिला के हम सब में फाइव हंड्रेड से डिवाइड कर सकते हैं। फाइव हंड्रेड से इसको डिवाइड करोगे तो क्या मिलेगा, फाइव एक्स, फाइव हंड्रेड से इसको डिवाइड करोगे फाइव वाई केवल is less than और इक्वल टू फाइव हंड्रेड से इसको डिवाइड करोगे तो कितना मिलेगा, हंड्रेड, दो जीरो चले जाएंगे और वन हंड्रेड आ जाएगा। ये हमने छोटा कर लिया। अब इसको अगर हम समीकरण में व्यक्त करेंगे तो five x plus y is equal to hundred, इसको अगर हम समीकरण व्यक्त करेंगे तो x is equal to zero, y is equal to zero. हमारे पास जो मेथड है, हमें अपनी ट्वेल्थ क्लास में जो मेथड यूज करना है वो होता है आपका ग्राफिकल मेथड। ग्राफ बना के आपको इसको सॉल्व करना है, और आपने क्लास इलेवेंथ में ग्राफ बनाया भी है इनके, तो अब हम इसके ग्राफ बनाएंगे और देखेंगे कि कैसे कैलकुलेशन कर सकते हैं। हम सबसे पहले इसको लेते हैं, x plus y is equal to sixty. पहले इसका ग्राफ बनाएंगे, x plus y is equal to sixty. Graph बनाने के लिए मुझे x और y के साथ प्रतिच्छेद बिंदु चाहिए इस लाइन के। कैसे निकालेंगे इस लाइन के प्रतिच्छेद बिंदु? X और y की जगह कुछ भी ले लो, उससे मिल जाएगा। और सबसे सिंपल, एक बार x zero लेके y निकाल लो, एक बार y zero लेके x निकाल लो, सबसे सिंपल। तो यहां पर हम ऐसे बना देते हैं, देखो यहां पर x और y, एक बार x को जीरो ले लो तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्सटी। फिर एक बार y को अगर जीरो ले लेंगे तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्सटी। तो एक पॉइंट बना, x comma y points होते हैं, देखो x comma y points होते हैं, तो एक पॉइंट बन गया हमारा जीरो कॉमा सिक्सटी, एक बना सिक्सटी कॉमा जीरो। ये इसके लिए हो गया, इसके लिए भी बना लो, फिर इकट्ठे हम लोग बनाएंगे चल के। Five x plus y Five x plus y is equal to hundred, इसका भी हम ऐसा ही कुछ बना लेते हैं। सबसे इजी मेथड है और इसी मेथड का आप यूज करो, ज्यादा कुछ भी एक्स्ट्रा करने की आवश्यकता आपको नहीं है। एक बार x zero ले लो तो y की वैल्यू कितनी आ गई, हंड्रेड, और एक बार y zero ले लो तो x की वैल्यू कितनी आएगी, ट्वेंटी। Y zero हो जाएगा, पाँच एक्स बराबर सौ, तो x बराबर सौ बटे पाँच, बीस पंचे सौ, बीस आ जाएगा। तो ये x और y अक्षों को जहां पर काटता है वो क्या पॉइंट है, x कॉमा वाई, एक तो जीरो कॉमा हंड्रेड है और दूसरा ट्वेंटी कॉमा जीरो है। ठीक है, रही बात x is equal to zero, तो x is equal to zero y अक्ष को रिप्रेजेंट करता है और y is equal to zero x अक्ष को रिप्रेजेंट करता है। बस इतने से हम इसका ग्राफ बना सकते हैं। आप देखिए ये पॉजिटिव x axis है, ये negative x axis, negative y axis, ये पॉजिटिव वाई एक्सिस, ये ओरिजिन पॉइंट है जीरो कॉमा जीरो। इसमें सब सिक्सटी, हंड्रेड ट्वेंटी ऐसे पॉइंट आ रहे हैं, तो हम इनको ऐसा ले लेते हैं x पे मैक्सिमम। ठीक है, ये ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy. अगर आप इनको ग्राफ पेपर पर बनाते हैं तो ये और भी इजी होगा आपके समझना। ग्राफ पेपर आते हैं मार्केट में, उनको लेकर आप उनमें बनाएं, ये और भी ज्यादा अच्छा होगा। ऐसे ही वाई एक्सिस पर भी मानने पड़ेंगे ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, और यहां पर हमने क्या ले लिया, hundred, ninety, eighty, seventy, sixty, fifty, forty, thirty, twenty, ten, ऐसे। ओके, अब हमको ये बनाना है। पहली वाली लाइन कैसे बनेगी, जीरो कॉमा सिक्सटी, वो एक्स अक्ष को जीरो कॉमा सिक्सटी पर इंटरसेक्ट करती है। जीरो कॉमा सिक्सटी कौन सा पॉइंट होगा, ये वाला। भाई जीरो कॉमा ए टाइप का बिंदु है कि नहीं है? नो, सॉरी, ये वाई एक्सिस पर होगा सिक्सटी कॉमा जीरो। तो जीरो कॉमा सिक्सटी पॉइंट कहां पर होगा, वाई एक्सिस पे, और सिक्सटी कॉमा जीरो यहां पर होगा एक्स एक्सिस पे। तब भी आपको सिक्सटी पर ही निशान लगाना पड़ेगा। तो ये पॉइंट कौन सा आ गया, सिक्सटी कॉमा जीरो। तो ये वाली जो लाइन है वो, अ, एक्स एक्सिस को सिक्सटी कॉमा जीरो पर इंटरसेक्ट करती है और वाई एक्सिस को जीरो कॉमा सिक्सटी पर। जीरो कॉमा सिक्सटी कहां पर पड़ेगा, यहां पर।
ज़ीरो कॉमा सिक्सटी पर इंटरसेक्ट करती है। हम इसको मिला लेते हैं तो ये कौन सी लाइन बन जाएगी हमारी, x plus y is equal to sixty बन जाएगी। ये हमने मिला दिया, देखिए इसको, तो ये कौन सी बन गई है, ये x plus y is equal to sixty को रिप्रेजेंट करती है। अब दूसरी हमको ये five x plus y is equal to hundred बनाना है, तो ये x अक्षों को कहां पर काटती है, twenty comma zero. Twenty comma zero point कहां पर पड़ेगा आप देखिए, ट्वेंटी कॉमा जीरो पॉइंट यहां पर पड़ेगा, this is twenty comma zero. अच्छा, zero comma hundred y axis पर पड़ेगा तो यहां पर पड़ेगा ज़ीरो कॉमा हंड्रेड वाई अक्ष पर, इस पॉइंट पर इन दोनों को भी मिला देते हैं तो एक और लाइन हमारी बन जाएगी। इन दोनों को मिलाना है, ठीक। ये देखिए हमने इन दोनों को भी मिला दिया। ये वाली लाइन कौन सी वाली आ गई, five x plus y is equal to hundred, ये आ गई ये वाली लाइन और ये आ गई इस लाइन की इक्वेशन ऐसे, ठीक है। अच्छा, x is equal to zero, y is equal to zero, x is equal to zero y axis और y is equal to zero x axis. अब हमने इनके दोनों के ग्राफ भी बना लिए। अब हमको ये निकालना है कि हमारा हल क्षेत्र कौन सा होगा। हल क्षेत्र का मतलब एक ऐसा रीजन, एक ऐसा पार्ट यहां पर जो हमें हमारे क्वेश्चन का हल देगा, सॉल्यूशन देगा। उसको हम सॉल्यूशन रीजन भी कहते हैं, फिजिबल रीजन भी उसको बोला जाता है। तो कौन सा होगा, उसके लिए आपको अपनी असमिकाओं को चेक करना होगा कि किसके किधर का हिस्सा हमको छायांकित करना रहेगा, वो चीज हमको देखनी होगी। अब आप यहां से देखो, सबसे पहले इस पर आते हैं, ये असमिका से पता चलेगा। और जैसा कि हमने बताया क्लास इलेवेंथ में सब सीख चुके हैं आप, तो कैसे पता लगाते थे हम बताएं। उसका हमारे पास एक मेथड था कि ये जो आपने बनाई x plus y is equal to sixty, ये x plus y is equal to sixty, अब इसका हमें अपर हाफ पार्ट छायांकित करना है कि लोअर हाफ पार्ट छायांकित करना है, ये कैसे पता लगाते थे। इसके लिए हमारे पास एक तरीका ये होता था, बेसिक मेथड क्या है वो ध्यान से सुनिए आप। बेसिक मेथड तो उसका ये है कि इस लाइन के इधर या इधर का कोई भी एक पॉइंट ले लो, कोई भी, कोई बंधन नहीं है कि नहीं वही लेना ही आपको जरूरी है। इस लाइन के इधर हो या उधर हो, कोई भी एक पॉइंट ले लो, उससे इसकी असमिका को संतुष्ट करवाइए। अगर वो पॉइंट इस असमिका को सेटिस्फाई कर देता है तो हम उस पॉइंट की तरफ वाला हिस्सा छायांकित करेंगे, लेकिन अगर वो पॉइंट इस असमिका को संतुष्ट नहीं करता है तो हम पॉइंट के तरफ वाला हिस्सा छायांकित नहीं करेंगे, उसकी दूसरी तरफ, उसकी उल्टी तरफ वाला हिस्सा छायांकित करेंगे हम। ठीक है, तो हमने इस लाइन के इधर का या इधर का कोई भी पॉइंट ले लिया, उसके लिए सबसे इजी पॉइंट हमें लगा जीरो कॉमा जीरो, सबसे इजी लगा, अदरवाइज बहुत सारे पॉइंट इसके इधर पड़ते हैं। लाइन के लोअर हाफ पार्ट में असंख्य पॉइंट पड़ते हैं, लेकिन उन सभी असंख्य बिंदुओं में सबसे आसान हमको जीरो कॉमा जीरो लगा, तो हम इसी से सेटिस्फाई करा के देखे ले रहे हैं। जीरो कॉमा जीरो से संतुष्ट करवाना कोई बंधन नहीं है, समझ में। बंधन तो ये है कि इधर हो या उधर कोई पॉइंट, कोई भी एक पॉइंट ले लो, उससे सेटिस्फाई करवा लो। अगर वो बिंदु संतुष्ट कर देता है तो उस बिंदु की तरफ का हिस्सा छायांकित किया जाए, अगर बिंदु संतुष्ट नहीं करता है तो उसके उल्टी तरफ का हिस्सा छायांकित किया जाए। तो हमने क्या किया, इस लाइन के इधर वाला एक बिंदु हमें बड़ा आसान सा लगा, कौन सा, जीरो कॉमा जीरो, हमें इसे ले लिया और इसी से संतुष्ट करवाया। तो जब आप जीरो जीरो से संतुष्ट करवाओगे तो x की जगह पे जीरो और y की जगह पर भी जीरो आप लिखोगे, x की जगह भी जीरो लिखा, y की जगह भी जीरो लिखेंगे तो क्या मिलेगा, zero plus zero is less than और इक्वल टू सिक्सटी। जीरो सिक्सटी से छोटा है, ये वाली बात कैसी है, सत्य है, सत्य है। इसका मतलब है इस लाइन के इधर स्थित बिंदुओं ने इसको क्या कर दिया, तो क्या करना चाहिए, किधर का हिस्सा छायांकित करना चाहिए, बिंदु की तरफ वाला हिस्सा ही छायांकित करना चाहिए। तो हम पूरा छायांकित नहीं करेंगे, अदरवाइज फिगर बहुत ज्यादा कंजस्टेड हो जाएगा। इसलिए आपको एक बात तो क्लियर हो गई कि इस लाइन के किधर का हिस्सा छायांकित कर सकते हैं, लोअर हाफ पार्ट, तो इस लाइन के इधर का हिस्सा हम छायांकित कर सकते हैं। ये हमने ऐसा बना लिया, अपने लिए एक निशान बना लिया ताकि लास्ट तक मुझे याद रहे कि इस लाइन के नीचे का हिस्सा ही हम छायांकित कर सकते हैं। समझ आ गया आपको? ये अपने समझने के लिए एक चिन्ह बना लिया हमने। अब इसकी बारी आती five x plus y is equal to hundred, ये है five x plus y is equal to hundred. इसको देखिए, इसके किधर का हिस्सा छायांकित करना है, फिर से वही प्रोसेस, इस लाइन के लेफ्ट या राइट में कोई सा भी बिंदु आप ले लीजिए, और उसको संतुष्ट, उसकी असमिका को संतुष्ट करवाइए। तो इसके लेफ्ट का फिर हमने कौन सा ले लिया? ज़ीरो ज़ीरो। क्यों? क्या केवल इधर ज़ीरो कमा ज़ीरो बिंदु ही पड़ता है? असंख्य है। फिर हम ज़ीरो कमा ज़ीरो क्यों लेते हैं? हमको आसान लगता है इसलिए। तो ज़ीरो ज़ीरो से हमने इसको भी सेटिस्फाई कराया, इसको। तो x भी ज़ीरो वाई भी ज़ीरो, पूरा ज़ीरो is less than और इक्वल टू हंड्रेड। संतुष्ट हुआ कि नहीं हुआ? हो गया। ये भी सत्य है। कैसे पता चला कि zero is less than hundred, zero hundred से छोटा है और ये वाली बात सही भी तो है, तो सत्य है। अगर सत्य है तो इस लाइन के किधर का हिस्सा छायांकित होगा? इसके अपर हाफ़ पार्ट को छायांकित करेंगे या लोअर हाफ़ पार्ट को? लोअर हाफ़ पार्ट को छायांकित करेंगे। इसके भी इधर का हिस्सा छायांकित होगा, याद रखिएगा। तो ये हम क्यों बना लेते हैं? ये अपने समझने के लिए एक निशान हमने लगा लिया कि ताकि हमें आखिरी तक याद रहे, भूल ना जाए कि किधर का हिस्सा छायांकित करना है, इसके लिए निशान लगा लिया हमने। रही बात इनकी, x is greater than और equal to zero, y is greater than equal to zero. X और y दोनों के मान ज़ीरो या ज़ीरो से बड़े होने चाहिए, अर्थात धनात्मक होने चाहिए। और यहां धनात्मक होंगे क्या? नहीं। यहां होंगे दोनों धनात्मक? ना। यहां दोनों धनात्मक होंगे? नहीं। तो दोनों कहां धनात्मक होंगे? यहां। तो रहना हमको प्रथम चतुर्थांश में ही है। इन दोनों ने हमको क्या समझाया कि आपको रहना कहां पर है? पहले चतुर्थांश में। जब आप पहले चतुर्थांश में रहेंगे तो ये दोनों लोग कैसे बने रहेंगे? प्लस या जीरो अपना बने रहेंगे। आपको इधर नहीं आना कहीं पर भी, दूसरे तीसरे चौथे में आपको कहीं नहीं प्रवेश करना है। अच्छा, अब इसके बाद कौन सा हिस्सा छायांकित किया जाए? सोचिए, क्या हम इस हिस्से को छायांकित कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि इस लाइन के इधर का चाहिए और ये हिस्सा इस लाइन के इधर नहीं पड़ता। तो क्या इस हिस्से को छायांकित कर दें? नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि ये हिस्सा हमको इस लाइन के नीचे का हिस्सा चाहिए, जबकि ये वाला पार्ट तो इस लाइन के ऊपर पड़ रहा है। तो क्या ये वाला हिस्सा छायांकित कर दें? ये तो किसी तरह से नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? इसलिए नहीं आएगा ये क्योंकि ये तो दोनों रेखाओं को सेटिस्फाई करने वाला पार्ट नहीं है। तो कौन सा हिस्सा छायांकित करना चाहिए हमको? हमको ये वाला हिस्सा छायांकित कर देना चाहिए। आप देखें दोनों लाइंस बढ़िया सेटिस्फैक्शन इनको होता है। ये लाइन के इधर का है, इस लाइन के भी इधर का है और पहले चतुर्थांश में भी है। तो यही हमारा क्या बनेगा, इसी को हम बोलेंगे हल क्षेत्र।
सॉल्यूशन रीजन इसी को कहा जाएगा। ठीक है, ये हमारा हल क्षेत्र मिला। और हमारा हल क्षेत्र के क्या मिला? इतना बड़ा, ऐसा। और हमने हल क्षेत्र तक पता लगा लिया। हल क्षेत्र के बाद क्या करना है? हल क्षेत्र के बाद आपको करना है, आप अधिकतम और न्यूनतम बिंदु मान हम निकाल सकते हैं, लेकिन कैसे? इस क्षेत्र में जितने भी कॉर्नर पॉइंट होंगे वो सब पता लगाने पड़ेंगे आपको। ये हिस्सा कैसा बना आप देखो, ऐसे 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 ऐसा बना ये हिस्सा। एक चीज और मैं बताऊं, ये हिस्सा चारों तरफ से कैसा है? बंद। तो ये हल क्षेत्र कैसा है? परिबद्ध है, चारों तरफ से बाउंडेड रीजन है, चारों तरफ से बंद है, कहीं से भी ये पोर्शन खुला नहीं है। तो इसको हम बाउंडेड बोलते हैं, परिबद्ध क्षेत्र इसको बोला जाता है, बाउंडेड रीजन हम इसको कहते हैं। ऐसा हमको मिला। इसके हल का तरीका आप देखिए। इसके बाद हम क्या करना करेंगे, ये तो हमने ग्राफ तक बना लिया। ग्राफ बनाने के बाद हमको इस क्षेत्र के सारे कोने चाहिए, सारे कोने चाहिए। ये कोना है मालूम है बीस कॉमा जीरो, ये भी एक कोना है जीरो कॉमा जीरो पता है, ये भी एक कोना है जीरो कॉमा सिक्सटी मालूम है, ये एक कोना है जो हमको नहीं मालूम। अगर मैंने ये ग्राफ ग्राफ पेपर पे बनाया होता तो ये कोना आपको कुछ नहीं करना पड़ता, कोना ऐसे ही पता लग जाता आपको, क्योंकि ग्राफ पेपर पे जहां पर आता वहां पर हम पॉइंट लगा देते, तो ये कुछ करना नहीं पड़ता। लेकिन यहां पर आपको करना पड़ेगा। कैसे ये पॉइंट कैसे निकाला जाए, तो देखिए इस ये ऐसा पॉइंट है बेटा जिस पॉइंट पर 5x plus y is equal to hundred और x plus y is equal to sixty एक दूसरे को क्या करते हैं, काटते हैं, प्रतिच्छेदित करते हैं। तो अगर आप ये पॉइंट चाहिए तो इन दोनों का क्या निकाल लीजिए, प्रतिच्छेद बिंदु निकाल लीजिए। बिल्कुल सही, इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट निकालिए। क्या आएगा दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट? इसमें इसको माइनस कर दीजिए तो y से y कट जाएगा, 4x is equal to forty, then x is equal to ten, and if x is equal to ten then y is equal to fifty. X की जगह 10 लिखो, y का मान 50 नहीं आ जाएगा, तो इसका निर्देशांक कितना आ गया, दस कॉमा पचास। तो अगर यही ग्राफ पेपर पे बनाओगे तो पॉइंट निकालना नहीं पड़ेगा, अपने आप ग्राफ का जिस पॉइंट पर आएगा वहां पर हम ये निशान लगा देंगे। ये बात समझ में आ रही? और ऐसे भी देखो थोड़ा सा, ये किसके सामने था, इधर से 10 के सामने है और इधर किसके सामने है, तो ये दस कॉमा पचास बिंदु है। ठीक है, ये बात नहीं समझ में आई आपको? अच्छा, हमें ये कॉर्नर पॉइंट पता लगे। अब यहां पर एक छोटी सी टेबल बनाई जाएगी।
छोटी सी टेबल ऐसे बनाई जाएगी कि यहाँ पर हम उसमें लिखेंगे कोणीय बिंदु। कौन से बिंदु लिखेंगे? कोणीय बिंदु। और यहाँ पर z का मान लिखेंगे। Z हमारा कितना था, जिसको हमको अधिकतम दिखाना है उसकी वैल्यू कितनी है? 250x प्लस पचहत्तर वाई। जिसको मैक्सिमम या मिनिमम दिखाना है उसको यहाँ लिख लेंगे और यहाँ कोणीय बिंदु लिखेंगे। कोणीय बिंदु का मतलब कोने वाले बिंदु। इसमें कितने कोने हैं, ये जो हल क्षेत्र है आपका बताइए। चार कोने पर रहे तो चार कोणीय बिंदु भी होंगे। सब कोणीय बिंदु रखते जाओ और इसका मान निकालते जाओ z का। पहला कोणीय बिंदु हम ले लेते हैं जीरो कॉमा जीरो। एक कोना जीरो कॉमा जीरो पर भी तो पड़ता है। X की जगह जीरो, y की जगह यहां लिखना है तो कितना आ जाएगा जीरो। दूसरा corner point twenty comma zero ले लीजिए, x की जगह पर बीस, y की जगह जीरो। X की जगह पर बीस लिखना है, y की जगह जीरो। जब इसकी जगह बीस लिख दोगे तो कितना आ जाएगा? पांच हजार। ठीक है। अच्छा, इसके बाद अगला कोना ले लो, दस कॉमा पचास, टेन कॉमा फिफ्टी। एक्स की जगह टेन, वाई की जगह पर फिफ्टी, एक्स की जगह दस, वाई की जगह पचास। इसकी जगह दस लिखोगे तो ये ढाई हजार बन जाएगा। इसकी जगह पचास लिखोगे तो जीरो, पचम पच्चीस, पाँच सत्ते पैंतीस और दो सैंतीस, ये कितना आ जाएगा? जीरो पाँच, सात पाँच बारह दो लगा एक, तीन दो पाँच एक छः, छः हजार दो सौ पचास। एक और कोना बचा हुआ है अभी ये zero comma sixty, zero comma sixty, X की जगह जीरो, वाई की जगह साठ लिख दो। पचहत्तर गुणे साठ करोगे तो जीरो, छः पंचे तीस, छः सत्तर बयालीस और तीन पैंतालीस। सारे कोने वाले बिंदुओं पर निकाल लिए। ये सब क्या हैं? ये सब रुपए हैं। आपको क्या करना था? ये प्रॉफिट का था, आपको इसको मैक्सिमाइज करना था, अधिकतमीकरण इसका करना था। कौन सा अधिकतम मान निकल के आया? 6250। ये अधिकतम मान निकल के आया है, ये मैक्सिमम वैल्यू इसकी हो चुकी है। बात समझ में आई? इसका मतलब अब आपका आंसर आ गया। देखो हमारी प्रॉब्लम क्या थी कि उस व्यक्ति को कितनी मेज और कितनी कुर्सियां खरीदनी चाहिए ताकि उसका बेनिफिट ज्यादा से ज्यादा हो और उसका सारी चीजें यूज भी हो जाएं। तो सारी चीजें यूज भी हो जाएंगी और प्रॉफिट भी मैक्सिमम होगा अगर वो व्यक्ति, अगर वो व्यापारी दस मेजें खरीदे और पचास कुर्सियाँ खरीद के लाए। तो दस मेजें रख ले, पचास कुर्सियाँ खरीद के रख ले आए, तो साठ चीजें भी हो जाएँगी। देखो सिक्सटी वस्तुएँ हो जाएँगी, रखने के लिए जगह भी पर्याप्त है। पांच पचास हजार रुपए की लागत के अंदर ये चीजें आ भी जाएँगी और उसका प्रॉफिट भी कैसा होगा, मैक्सिमम होगा। पर याद रहे, याद रहे कि यहाँ हमारा हल क्षेत्र कैसा है, परिबद्ध है, बाउंडेड है। आपको कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी मिलेंगे जिनमें हमारा हल क्षेत्र बाउंडेड नहीं हुआ करेगा, अनबाउंडेड होगा, ओपन रीजन रहा करेगा। उसको हल करने का तरीका हमारा थोड़ा डिफरेंट होगा, थोड़ा सा डिफरेंट होगा, बस ज्यादा डिफरेंट नहीं होगा। तो हम एक काम करेंगे, पहले इस टाइप के क्वेश्चंस लगाना अब हम स्टार्ट कर देंगे। क्या आपको ये कुछ बातें समझ आ रही हैं? अभी नहीं समझ में आया? देखिए आपकी एक्सरसाइज 12.1 जो एक्सरसाइज है उस 12.1 में यहाँ से सारे क्वेश्चन दिए गए हैं। आपको उद्देश्य फलन भी मालूम है, व्यवरोध भी मालूम है। आप सारे क्वेश्चन ट्राई करके लाइए इस तरह से, ठीक है। और अधिकतमीकरण न्यूनतमीकरण जो भी करना है वो आप करके लाइए, कोशिश कीजिए उनको करने की। इसमें एक तरीका और रह गया है मेरे बताने से, लेकिन अब उसको हम बताएँगे नेक्स्ट क्लास पे, ठीक है। पहले इस पर क्वेश्चन करना स्टार्ट करेंगे, जब उस तरह का क्वेश्चन कोई मिलेगा तब हम आपको बताएँगे उसे। और परिबद्ध हल क्षेत्र यहाँ पर मिला है, याद रखिएगा। तो आज आप सभी लोग घर जाकर इसको ट्राई करेंगे। इसमें जो प्रॉब्लम होगी वो आप मुझे बताइए। और अगर अभी हम अनबाउंडेड रीजन का नहीं करेंगे, जब हमको कोई क्वेश्चन वैसा मिलेगा फिर उस समय मैं आपको बताऊँगा कि देखो ऐसे करना है इसको, ठीक है। तो आप इसे करिएगा और इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन हल करने की कोशिश करें। तो आज हम इतना ही रखेंगे मैथमेटिक्स में, आगे और पढ़ेंगे लेकिन नेक्स्ट क्लास पे। Thank you.